नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे इन दोनों दवाइयों को देने से क्या फ़ायदे होते हैं, नुकसान क्या हो सकते हैं, कैसे देना है, कितने दिन देना है और कितनी उम्र में देना है। इन सभी बातों को इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं दवाइयों के बारे में। ये है oracool gel और इसमें है choline salicylate and lignocaine hydrochloride gel, जो कि आती है मुंह के छालों को ठीक करने के लिए। और ये दोनों दवाइयाँ mouth ulcer यानी कि मुंह के छालों को ठीक करने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। और दूसरी जो दवाई है वो है, पहले इसका एमआरपी वगैरह बता दूं, साठ रुपये एमआरपी है और पंद्रह ग्राम की जेल है ये और स्मार्ट कंपनी की आती है। और जो दूसरी दवाई है ये है विटामिन बी कॉम्प्लेक्स सिरप, जो कि मेडिविट के नाम से है। साथ में इसके विद आयरन है, नियासिनामाइड है, डी पैंथेनॉल है और एल लाइसिन है। मेडिटेक कंपनी का आता है और साठ रुपये एम आर पी है इसका भी और सौ एम एल की ये बॉटल में मिलेगा आपको। तो इन दोनों का इस्तेमाल मुंह के छालों के लिए इस्तेमाल किया जाता है, चाहे वो बड़ों को हो चाहे बच्चों को हो, किसी को भी हो, इन दोनों दवाइयों का इस्तेमाल किया जा सकता है। अब आ, इसको इन दोनों को इस्तेमाल कैसे करना है ये भी बता देता हूँ। इन दोनों इसको आपने लगाना है मुंह के अंदर, ठीक है। दिन में तीन से चार बार इसको लगाना है, ठीक है, और पूरे मुंह में लगाना है उंगली की मदद से। और हो सके तो पाँच दो दो तीन मिनट के बाद आप थूक भी सकते हैं, ठीक है। तो फिर उसके बाद आपने क्या करना है कि इसको भी पीना है दो दो चम्मच सुबह शाम। अडल्ट के लिए बता रहा हूँ, बड़ों के लिए दो दो चम्मच सुबह शाम। अगर बच्चों को देना है, जैसे छः सात साल आठ साल का बच्चा है तो उसे एक चम्मच सुबह शाम दिया जा सकता है। अगर फिर भी छाले ठीक नहीं हो रहे हैं तो जो मोसीबा टैबलेट आती है उसका भी इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है। फिर इसकी क्वांटिटी को कम किया जाता है, कम मात्रा में देना है फिर, ठीक है। और अगर पेट में गैस वगैरह हो रही है तो साथ में एसिलोक टैबलेट आती है, उसका भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो मुंह के छालों के लिए जो मैंने जो दवाइयाँ बताई है बेस्ट है और बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाते हैं रेगुलर यूज़ करने से, ठीक है। तीन दिन से लेके सात दिन तक इन दवाइयों का इस्तेमाल किया जा सकता है, ठीक है। अगर गैस है तो एसिलोक टैबलेट का ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। पेट में कई बार गैस की वजह से भी छाले हो जाते हैं, क्योंकि गर्मी जब होती है पेट में तो छाले ज़रूर हो जाते हैं। तो उस कंडीशन में आप टैबलेट एसिलोक का इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ में मोसीबा टैबलेट आती है, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मोसीबा टैबलेट का मैंने वीडियो बनाया हुआ है तो वो भी देख सकते हैं आप, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा या फिर आप कमेंट कर देना, वहाँ पे भी आपको मैं दे दूँगा। या और ऐसी लोग का भी वीडियो मैंने बताया बनाया हुआ है तो वो भी देख सकते हैं। कमेंट करके मुझे बताइएगा तो मैं वहाँ पे आपको उसका लिंक दे दूँगा, ठीक है। दोस्तों इन दवाइयों का वैसे तो कोई ज़्यादा नुकसान नहीं है, फिर भी इनको लेने से आपको उल्टी, घबराहट, मतली, चक्कर या पूरे शरीर में खुजली होना, दाने निकलना, ऐसी कोई भी प्रॉब्लम लगती है तो आप इन दोनों को बंद करके अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।